जी नमस्कार, आप सभी को एक नई best price action strategy की वीडियो में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि bank nifty में एक best price action use कर करके एक profitable सेटअप कैसे बनाया जा सकता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो ये वीडियो देखने के बाद वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कर करके अपनी सुझाव को भी व्यक्त कर सकते हैं। और इस वीडियो के माध्यम से अगर पहली बार आप चैनल पे विजिट किए हैं तो चैनल को आपसे नर्म निवेदन रहेगा, रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मैं एक मोटिवेट, जैसे सब्सक्राइब करने से बहुत अच्छा फील होता है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लर्निंग का स्टॉक मार्केट रिगार्डिंग आप तक लाता रहूँ। तो नर्म निवेदन है, इन चीज़ों को ज़रूर पूरा करने की आप कोशिश करेंगे, मुझे विश्वास है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, strategy और सेटअप के पीछे भागने से बेहतर है कि कोई एक ऐसा सेटअप आप चूज करें और उसको इतना टाइम प्रैक्टिस करें कि उसमें आप महारत हासिल कर लें। एक हम लोग ब्रूसली का कोट्स पढ़े होंगे कि वो एक एक स्टेप को हज़ार बार प्रैक्टिस करता था और प्रैक्टिस करने के बाद उस स्टेप को जब मैच में वो पंच जब मारता था तो अगला आदमी उस पंच को झेल नहीं पाता था और उसी पंच की वजह से उसको मतलब हमेशा जीत मिलती थी। तो आप हमेशा कहने के हमारा तात्पर्य ये है कि आप किसी एक सेटअप को पकड़ करके उसको इतना बार प्रैक्टिस करें कि आप उसमें महारत हासिल हो जाए और जब भी वो सेटअप मिले तो आपको 10 ट्रेड में से आपको 8 या 9 ट्रेड आपका हमेशा आपके फेवर में जाए, आप profitable होंगे। नए trader करते क्या हैं कि अगर आज किसी का सेटअप फॉलो कर रहे हैं और एक बार लॉस हो गया तो वो सेटअप को बंद कर करके फिर दूसरे के सेटअप करने देखने चले जाते हैं। ऐसे ही करते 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 वो अपना जो कैपिटल होता है वो कैपिटल को धीरे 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 क्या करते हैं कि वो समाप्त कर देते हैं। तो आप इन चीज़ों के पीछे मत भागे, आप सिर्फ प्राइस को देख के ट्रेडिंग करना सीखें, आप हमेशा profitable रहेंगे। जो प्राइस आपको बोल रहा है आप सिर्फ प्राइस को फॉलो करने की कोशिश करें। मार्केट बोल रहा है कि मैं चीख चीख के बोल रहा है कि मैं ऊपर जाऊंगा और आप नीचे के ट्रेड ले लेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपको हमेशा लॉस होगा। तो प्राइस के साथ हम ट्रेडिंग कैसे करें, कुछ मैं इसमें स्टेप्स देने वाला हूं, कुछ सेटअप आपको देने वाला हूं, जो कि आपको जब भी वो सेटअप चार्ट पे बनेगा आप एक हमेशा profitable trader बनेंगे और एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए कौन सी सेटअप है उसको जानने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। तो देखिए, मार्केट में सबसे पहले ये दो सेटअप है, आपको एक तरीका का एम पैटर्न बनेगा, और एक तरह का डब्लू पैटर्न्स। ये दो पैटर्न्स को आपको फॉलो करना है और एक आपको बेस्ट प्राइस एक्शन पैटर्न्स यहाँ पे मैं बताऊंगा कि प्राइस एक्शन पैटर्न्स क्या होता है अप साइड के लिए और डाउन साइड के लिए प्राइस पैटर्न क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि एम पैटर्न्स होता क्या है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ कि एम पैटर्न्स इस फॉर्मेशन में बनता है जब मार्केट नीचे से ऊपर की ओर जाता है। ऊपर जाने के बाद यहाँ पे एक रिजेक्शन मिलता है, यानी कि यहाँ पे थोड़ा देर के लिए सेलर एक्टिव होते हैं और इस प्राइस को क्या करते हैं कि नीचे लाने की कोशिश करते हैं, यहाँ से सेल करते हैं तो इसको नीचे लाने की कोशिश करते हैं। और ये वाला जो एरिया होता है ये कहीं ना कहीं इसका 50% पे ही यहाँ पे आपको एक सपोर्ट मिलता है, यानी कि सपोर्ट मिलने के बाद फिर अगेन यहाँ से बायर एक्टिव होकर करके फिर यहाँ से प्राइस को एक अपसाइड ले जाने की कोशिश करते हैं। और जब यहाँ से एक बायर एक्टिव होते हैं तो जो प्रीवियस टाइम जो यहाँ पे सेलर एक्टिवेट हो एक्टिव रहते हैं वो फिर एक बड़े क्वांटिटी के साथ, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि प्राइस यहाँ से एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करे, तो वो क्या करेंगे कि यहाँ पे फिर एक बार, तो एक बार वो फिर चाहेंगे कि इसी क्वांटिटी को फिर से शॉर्ट कर कर करके प्राइस को नीचे ले जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे seller is more stronger than buyer. यहाँ पे जो ये बायर एक्टिव हुए हैं इससे कहीं ज़्यादा पावरफुल होते हैं यहाँ पे सेलर। तो वो क्या करेंगे कि फिर एक हेवी क्वांटिटी के साथ जब सेट सेल करेंगे तो ये वाला जो एरिया था जब सपोर्ट वाला, इसको हम लोग बेसिकली नेक लाइन बोलते हैं। और इस नेक लाइन को जब ब्रेक होता है तो ब्रेक करने के बाद मार्केट में आपको एक शार्प आपको डाउन साइड की तेज़ी देखने के लिए मिलता है। और ये पैटर्न हमेशा कब बनता है, हमेशा एक तेज़ी के बाद बनने वाला ये पैटर्न है। एम पैटर्न बनता है तो समझ लीजिए कि मार्केट में बिकावली शुरू हो गया है और डाउन साइड की मोमेंटम इसमें होने की संभावना 90 टू 95% बढ़ जाती है। इसमें हम लोग ट्रेड कैसे करेंगे, जब एम पैटर्न क्रिएट होता है और जैसे ही इस नेक लाइन को ब्रेक होता है तो इस ब्रेक डाउन होते हुए नेक लाइन को यहाँ पे हम लोग एंट्री बनाते हैं और अपने मनी मैनेजमेंट के आधार पे ये स्टॉप लॉस होता है। लेकिन अगर हम इंडेक्स ट्रेड कर रहे हैं, bank nifty ट्रेड कर रहे हैं, तो ये स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाता है। तो उस सिचुएशन में क्या करते हैं कि जब जो कैंडल नेक लाइन को ब्रेक करता है, अगर वो कैंडल बड़ा बना तो उसके लो पे हम लोग क्या करते हैं कि सेल करते हैं और उसके हाई पे हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा बफर दे करके स्टॉप लॉस लगा देते हैं। ये आपका हो गया हमेशा तेज़ी के बाद बनने वाले पैटर्न। अब मंदी में हम लोग इसको फॉलो करेंगे जिसको हम लोग W pattern, W pattern same वैसा ही होता है, ये मंदी के बाद बनता है। मंदी के मीन्स एक डाउन साइड के बाद यहाँ पे एक बायर एक्टिव होते हैं, कहीं ना कहीं ये हमेशा सपोर्ट पे आपको बनते हुए दिखेगा। और जब यहाँ बायर एक्टिव होते हैं तो बायर एक्टिव होने के बाद इस प्राइस को एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करते हैं और कंटिन्यू करने के बाद फिर यहाँ पे एक सेलर एक्टिव भी होते हैं और इस प्राइस को क्या करते हैं कि डाउन साइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगेन फिर उसी एरिया के आसपास जहाँ पे एक पहला जो बायर एक्टिव हुए थे और एक सपोर्ट पे जो बाई किए थे, फिर अगेन उसी के आसपास फिर एक अगेन बायर एक्टिव होते हैं, इससे ज़्यादा बायर यहाँ पे एक्टिव होते हैं और एक्टिव होने के बाद फिर ये प्राइस जो है सपोर्ट लेकर के एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करता हुआ अपसाइड की ओर बढ़ता है। और जब अपसाइड की ओर बढ़ता है तो ये वाला जो नेक लाइन होता है, इस नेक लाइन को जैसे ही ब्रेक होता है हम लोग इसमें क्या करते हैं कि एक बाइंग पोजीशन बनाते हैं और इस नेक लाइन के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम लोग का स्टॉप लॉस होता है। लेकिन अगर इंडेक्स में ट्रेड कर रहे हैं तो कैंडल बड़ा है तो उस कैंडल की लो पे ही हम लोग क्या करेंगे कि स्टॉप लॉस डालेंगे और उसकी हाई पे हम लोग यहाँ पे बाइंग ऑर्डर डालेंगे और इस ऑर्डर को हम लोग होल्ड करेंगे। क्यों? क्योंकि डब्लू पैटर्न्स हमेशा मंदी के बाद बनने वाला ट्रेंड होता है। ये बनता है तो ऐसा माना जाता है कि मार्केट में हमेशा यहाँ से एक तेज़ी की शुरुआत होती है। और एक और पैटर्न्स होता है जिसको हम लोग प्राइस एक्शन बोलेंगे। प्राइस एक्शन होता क्या है कि एक अपसाइड की ओर जाता है प्राइस, फिर एक लो बनाता है, यानी कि ये हायर बनाया और फिर उसके बाद एक लो बनाया, लो बनाने के बाद फिर अगेन यहाँ से एक अगेन न्यू हाई बनाएगा। तो यानी कि जो फर्स्ट हाई रहता है उसको ब्रेक कर कर करके फिर एक अगेन हाई बनाएगा, हायर हाई, यानी फर्स्ट हाई सेकेंड हाई, फिर उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा ड्रॉ डाउन आएगा और फिर यहाँ पे एक लोअर लो बनाएगा। तो ये हमेशा प्राइस एक्शन जो होता है हायर हाई लोअर लो बनाते हुए चलता है। ये तेज़ी इंडिकेट करता है कि जब इस तरीके का पैटर्न्स बनने के लिए देखने के लिए मिले मार्केट में तो ये समझ लीजिए कि उस स्टॉक्स उस इंडेक्स में एक तेज़ी का मोमेंटम चालू हो गया है। सेम उसी प्रकार का डाउन साइड में भी होता है कि मार्केट जब ऊपर से आता है तो एक हमेशा क्या करेगा कि लोअर लो बनाएगा पहले और उसके बाद फिर लोअर हाई बनाएगा। फिर अगेन क्या करेगा कि जो फर्स्ट लो था उसको ब्रेक करके एक नया लो बनाएगा, फिर अगेन यहाँ से एक अप सपोर्ट लेकर कर करके यहाँ पे एक नया हाई बनाएगा। क्योंकि मार्केट हमेशा एक सडनली नहीं गिरता है, मार्केट हमेशा सडनली नहीं चढ़ता है। क्या करता है कि नीचे ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। इस तरीका का पैटर्न कंटिन्यू करते हुए अप साइड के मोमेंटम करता है। ऊपर से गिरता है तो एक नीचे आएगा फिर ऊपर जाएगा, नीचे आएगा फिर ऊपर आएगा, नीचे आएगा। इस तरीके का पैटर्न कंटिन्यू करते हुए एक डाउन साइड की मोमेंटम कंटिन्यू करता है। तो अब हम लोग चलेंगे थोड़ा चार्ट पे देखने के लिए कि इन ट्रेंड में वास्तविकता में ये ट्रेंड कितना काम करते हैं पैटर्न्स, इसको हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि प्रीवियस डे यानी कि फ्राइडे को यहाँ पे आप हम लोग देखेंगे कि मार्केट देखें तो एक यहाँ से ओपन हुआ, ओपन होने के बाद एक अपसाइड के मोमेंटम कंटिन्यू किया। यहाँ पे आप देखेंगे कि एक सेलर एक्टिव होने के बाद प्राइस को एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू किया। डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू करने के बाद फिर अगेन यहाँ पे आप देखेंगे अप साइड की रैली कंटिन्यू करने की कोशिश किया तो और यहाँ से फिर अगेन एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू किया। तो आप देखेंगे कि ये फर्स्ट टॉप बनाया, यहाँ पे एक सेकेंड टॉप बनाया और कहीं ना कहीं यहाँ पे देखेंगे तो एक नेक लाइन जहाँ पे सपोर्ट मल्टीपल टाइम ले रहा था, इसी सपोर्ट के आसपास जैसे ही इस सपोर्ट को ब्रेक किया मार्केट एक वन वे आपको डाउन साइड की मोमेंटम कंटिन्यू करते हुए आपको दिखाया। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एक एम पैटर्न्स क्रिएट किया है। और देखिए मैंने क्या बताया कि मार्केट हमेशा जब गिरेगा तो वन वे नहीं गिरेगा, मार्केट जब भी गिरेगा तो एक नीचे की ओर जाएगा, फिर अपर मानी लोअर लो बनाएगा और यहाँ पे लोअर हाई बनाया, फिर लोअर लो बनाएगा, फिर लोअर हाई बनाया, फिर लोअर लो बनाया, फिर लोअर हाई बनाया। तो इस तरीका का कंटिन्यू करते हुए पैटर्न्स मार्केट डाउन साइड के मोमेंटम करता है। और थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे बैक टेस्टिंग करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पे एक अप साइड का पैटर्न्स है, तो अप साइड का पैटर्न्स में हम लोग क्या करेंगे कि देखिए मार्केट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद फिर एक नीचे आया, ये फर्स्ट हाई हो गया और ये फर्स्ट लो हो गया। फिर अगेन क्या किया कि ये वाला जो हाई था इस हाई को ब्रेक कर कर करके एक नया हाई बनाया, हायर हाई, फिर अगेन लो को ब्रेक किया, यानी कि अगेन नया लो बनाया, सेकेंड लो बनाया। और जो लो बनाएगा जो प्रीवियस लो को नहीं ब्रेक करेगा, अगर प्रीवियस लो को ब्रेक करेगा तो समझ जाइए कि ये पैटर्न चेंज हो गया है, जो बुलिश पैटर्न था वो कहीं ना कहीं अब बेरिश में शिफ्ट हो चुका है। तो ये पैटर्न हमेशा ध्यान रखना होगा कि ये पैटर्न को ब्रेक प्राइस नहीं करता है और हमेशा एक नया हाई बनाता है। फिर यहाँ पे देखेंगे तो एक नया हाई बनाया, नया हाई बनाने के बाद फिर अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करता चला। तो इस तरीका से पैटर्न्स बना कर करके मार्केट हमेशा एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करता है। आप देखेंगे तो यहाँ पे देखें कि एक इस तरीका का यहाँ पे एक सेलर एक्टिव हुए, फिर यहाँ पे आने के बाद सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद एक अपसाइड के मोमेंटम किया, फिर यहाँ से रिजेक्शन मिला, फिर यहाँ पे एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू हुआ, फिर अगेन यहाँ पे सपोर्ट मिला और फिर यहाँ से आप देखें तो वन वे के रैली किया। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक डब्लू पैटर्न्स बना है। डब्लू पैटर्न्स हमेशा आपको चार्ट पे ये इंडिकेट करेगा कि जब भी बनेगा तो मार्केट हमेशा आपको वन वे ट्रेंडिंग मार्केट हो जाएगा, यानी कि समझ लीजिए कि उस दिन बायर का चलने वाला है। और आप देखिए यहाँ पे वन वे रैली, यहाँ पे प्राइस एक्शन कंटिन्यू करते हुए मैं आपको दिखाऊं तो वन वे रैली किया है जब डब्लू पैटर्न्स बना है। तो इस तरीका का पैटर्न को आइडेंटिफाई कीजिए मार्केट में, बैक टेस्टिंग कीजिए और जब भी बनेगा आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट देगा। यहाँ से देखिए एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू हुआ, फिर एक अप रैली किया, फिर डाउन साइड, फिर यहाँ पे आप देखेंगे कि डब्लू पैटर्न्स बना और जैसे ही नेक लाइन को ब्रेक हुआ, ब्रेक होते हुए मार्केट एक अप साइड की रैली कंटिन्यू कर रहा है। तो इस तरीका का पैटर्न को आइडेंटिफाई कर करके हमेशा ट्रेड करने की कोशिश करें। मैं हंड्रेड परसेंट आपकी गारंटी देता हूँ कि आपकी profitable हो जाएगा। ज़्यादा लेंदिश करिएगा तो उसी में खोए रह जाइएगा। प्राइस को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कीजिए, आप हमेशा profitable रहेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video में। धन्यवाद। कीप सपोर्टिंग मी। Video अच्छा लगता है तो देखने के बाद लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।